पुनः आपका स्वागत है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द में। तो आज जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन हमारा क्या है वो देख लेंगे थे हम लोग बिना देर गवाए। चलिए, पहला क्या है, जिसका उत्तर देकर खंडन किया गया हो, जिसका उत्तर देख के खंडन किया गया हो, तो इसका क्या होगा, इसका सही आंसर होगा आपका ए। क्या होगा, ए, प्रत्युक्त कहेंगे उसको, ठीक है, प्रत्युक्त कहेंगे उसको। आगे, जो स्त्री के वशीभूत है, जो स्त्री के लिए वशीभूत है, इसके लिए शब्द क्या होगा, तो इसके लिए शब्द होगा स्त्रीण। क्या होगा, स्त्रीण, स्त्री प्रेमी या स्त्रीउचित या त्रियावर्षी। इसमें आप कंफ्यूज मत हो गया होइएगा, सही आंसर क्या होगा, स्त्रीण ही होगा। सही आंसर क्या होगा, स्त्रीण। आगे चलिए, अज का अर्थ नहीं है, इसमें क्या दिया गया है, इसमें अनेक शब्दों के लिए जो एक शब्द है वो दिया गया है और इसमें आपको अनेक शब्द तलाशने हैं, ठीक है, इसमें आपको अनेक शब्द तलाशने हैं। तो अज का क्या मतलब होता है, देखिए यहाँ पे आप ऐसे लगा सकते हो कि यदि शब्द कैसे हैं, शब्द दो या दो से अधिक आए हों तो वही अनेक शब्दों के लिए एक शब्द नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे ऐसा भी आ सकता है कि यहाँ पे एक ही आंसर हो, केवल एक अक्षर लिखा हो, तो अज का अर्थ जो है, ठीक है, वो क्या नहीं है, मोती, जिसका जन्म होना हुआ हो, दशरथ के पिता और ब्रह्मा विष्णु शिव, ये तीनों हैं, ठीक है। अज का अर्थ, जिसका जन्म ना हुआ हो वो क्या होगा, अज होगा, ठीक है। दशरथ के पिता कौन थे, अज थे, और ब्रह्मा विष्णु महेश, ब्रह्मा ब्रह्मा महेश या शिव, तो इनका भी अज, ठीक है। मोती, ये आंसर आपका नहीं होगा। आगे, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसका, उसको क्या कहेंगे हम लोग, उसे कहेंगे अशूर्यम पश्या, अशूर्यम पंसा पशा कहेंगे उसको। आगे, इनमें से एक के लिए प्रयोज्य शब्द है अशूर्य प्रशा। देखिए अभी हम लोग देख के आए हैं, पिछला क्वेश्चन ही हम लोगों ने अभी देखा है, क्या होगा उसको, लेकिन देखिए अशूर्य प्रशा, इसमें क्या लिखा है, अश्रुम प्रश्या, ठीक है, अश्रुम प्रश्या, और इसमें क्या है, अशूर्य प्रश्या पश्या। तो इसमें आप थोड़ा कंफ्यूज होइएगा, ठीक है, ये दोनों अलग अलग हैं इस प्रकार से। तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा, इसका सही होगा रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं जो बाहर ना गई हो, जिसने बाहर की दुनिया ना देखी हो, तो यहाँ पे ऐसे भी कह सकते हो जिसने सूर्य ना देखा हो, ठीक है।
आगे, अज्ञ का क्या अर्थ है? अज्ञ का क्या अर्थ है? तो वो अर्थ है जो कुछ भी नहीं जानता उसे कहेंगे अज्ञ, अज्ञानी, जिसे अज्ञानी कहते हैं ना कि तुम तो अज्ञानी हो। आगे, वह कवि जो तत्काल कविता करे। अभी हम लोग इसी क्वेश्चन को डिस्कस करके आए हैं, थोड़ा सोच लीजिए, पाँच सेकंड का मैं आपको टाइम देता हूँ। चलिए, आशु कवि, क्या सही आंसर होगा? डी, आशु कवि सही आंसर होगा इसका। आगे, जिसकी आशा ना की गई हो, जिसकी आशा ना की गई हो तो उसके अप्रत्याशित, जो चीजें अप्रत्याशित रूप से घटित होती हैं, यानी जिनकी आशा ही नहीं की गई होती है। कभी आपने शब्द सुने होंगे, आम बोलचाल भाषा में ये शब्द प्रयोग हो जाते हैं। बिना पलक झपकाए के लिए कौन सा शब्द होगा? तो वह होगा निर्मेष, निर्निमेष। ठीक है। आगे, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति, उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति तो उसे होंगे कहेंगे रिक्त। क्या कहेंगे? रिक्त। इसमें आप उत्तराधिकृत से संपत्ति देखिए, उत्तराधिकार से आप कंफ्यूज मत होइए। सही आंसर क्या होगा? सी इसका सही आंसर है। आगे, युद्ध में स्थिर रहता है, जो युद्ध में स्थिर रहता है तो उसे क्या कहते हैं हम लोग? उसे हम लोग कहते हैं युधिष्ठिर। क्या कहते हैं? युधिष्ठिर कहते हैं। आगे, कम बोलने वाला, कम बोलने वाला तो उसको क्या कहेंगे? मितभाषी, मितभाषी। और जो ज्यादा बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं? वाचाल। याद है ना आपको? चलिए, जो तोला ना जा सके, जो तोला ना जा सके तो उसे कहेंगे अपरिमेय, अपरिमेय कहेंगे। और जो ईश्वर में विश्वास रखता हो इसके लिए एक शब्द है, जो ईश्वर में विश्वास रखता हो इसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसके लिए जो एक शब्द होगा आस्तिक। और जो विश्वास नहीं रखता उसे क्या बोलते हैं हम लोग? नास्तिक कहते हैं। जो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता उसे नास्तिक कहते हैं। आगे क्वेश्चन, सब कुछ जानने वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? सब कुछ जानने के लिए सर्वज्ञ। जो सर्वज्ञ सब कुछ जानता है उसे सर्वज्ञ कहते हैं। जो किसी विषय का ज्ञाता हो, जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसे क्या कहें? विशेषज्ञ कहते हैं। अपने सहारे पर रहने वाले के लिए एक शब्द है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? स्वावलंबी। क्या होगा? स्वावलंबी। अप्रमेय, अप्रमेय किस वाक्यांश के लिए एक शब्द है? तो ये है जो समय पर संभव ना हो, जो समय पर संभव ना हो उसे कहेंगे अप्रमेय। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन।
किसी पर विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, किसी पर विजय की इच्छा रखने वाला, विजय प्राप्त करने की इच्छा रखने वाला, इसके लिए वाक्यांश के वाक्यांश वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा आपको ये बताना है। तो सही आंसर क्या है? जिगीषु, जिगीषु, ठीक है, ये होगा। विजित, विजेता या जिज्ञासु ये आपके लिए नहीं होगा। विजेता उसे कहेंगे जो जीत गया हो, ठीक है, और जिज्ञासु जो किसी की, जिज्ञासु मतलब ऐसे कहते हैं जो जानने की इच्छा रखता है उसे जिज्ञासु कहते हैं, किसी चीज की जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु। आगे, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके, जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसे क्या कहेंगे हम लोग? अशूरम प्रशा, अशूरम प्रशा। ये क्वेश्चन आपका लगभग तीन बार ये क्वेश्चन आ चुका है, तो इसको आप इंपॉर्टेंट ही मानिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सर ने ऐसे ही रख दिया कि सर भूल गए क्वेश्चन, नहीं, ये सर भूल गए क्वेश्चन नहीं है। सर ने क्वेश्चन इसलिए रखा है क्योंकि जो क्वेश्चन आपके लिए रिपीट होंगे वो जल्दी आपको याद होंगे। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यदि आप रिपीट हो रहे हैं तो इससे आपको ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएगा कि अभी तुम पाँच मिनट पहले क्वेश्चन पढ़ के आए हैं। आगे देखें, कुछ खास शर्तों पर किसी कार्य को करने के समझौता, इसके लिए एक शब्द है। तो इसके लिए जो एक शब्द है उसका सही आंसर होगा डी, संविदा। लोग कहते हैं ना भैया हमारी तो संविदा पे नौकरी लग गई है। संविदा कैसे कि आपके पास एक खास शर्त होगी, आप एक एक बॉन्ड पे आएंगे, आप एक शर्त पे ऐसे आएंगे कि आपको इतने साल के लिए इसे रखा जा रहा है या हम आपको सरकारी नहीं करते, बस प्राइवेट रखेंगे और इतने समय से आपको इतने तक काम लेंगे आपसे। चलिए आगे देखते हैं, जिसकी पहले से कोई आशा ना हो उसके कहेंगे अप्रत्याशित। आगे, राज्य द्वारा निकाला गया आधारिकृत, ठीक है, आधारिक आदेश, तो उसे क्या कहेंगे हम लोग? तो उसे कहते हैं हम लोग अध्यादेश कहते हैं। आगे, वह स्त्री जिसका पति परदेश या विदेश गया हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसके लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा, उसे कहेंगे प्रोषित पतिका, प्रोषित पतिका कहते हैं उसे। आगे, पैर से सिर तक वाक्यांश के लिए एक शब्द है, तो उसे कहेंगे अपाद मस्तक, अपाद मस्तक कहते हैं उसे। अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला, अनुचित बात के लिए आग्रह करने वाला, सही आंसर क्या होगा? दुराग्रही, दुराग्रही सही आंसर है। आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द के नीचे विकल्पों में से कौन सा गलत है? विकल्प कौन सा गलत है ये आपको चुनना है कि कौन सा विकल्प जो है गलत है। तो जंगल की आग दावानल सही है आपका, समुद्र की आग वड़वानल ये भी सही है, पेट की आग जठराग्नि और आदि से अनंत तक अनंत ये आपका गलत है, ठीक है, ये आपका गलत है क्योंकि इनमें से तीन आग ये यहाँ पे आदि से अंत तक ये अलग है आपका।
आगे, अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न पुत्र, ठीक है, पुत्र, अपनी विवाहिता स्त्री से उत्पन्न पुत्र, इसके लिए एक शब्द क्या है? इसके लिए एक शब्द है वह औरस। जो ज्ञात इतिहास से पहले का हो तो उसे हम लोग कहेंगे प्रागैतिहासिक काल। ठीक है, आगे, जो अचानक आंखों से ओझल हो गया हो, इसके लिए हम लोग क्या शब्द प्रयोग करते हैं? तो इसके लिए जो शब्द हम लोग प्रयोग करते हैं अंतर्ज्ञान। आगे, जो बाएं हाथ से सदा हुआ है, जो बाएं हाथ से सदा हुआ है, तो सही आंसर होगा हमारा सव्यसाची। आगे, मोक्ष पाने की इच्छा रखने वाला, मोक्ष पाने की इच्छा रखने वाला, इसके लिए शब्द क्या होगा? तितीर्षु। और तैरने या पार करने का इच्छुक, उसे भी हम लोग कहेंगे तितीर्षु ही कहेंगे, दोनों का एक ही होगा। देखिए तैराक और तारक इसमें इसलिए नहीं हुआ क्योंकि तैराक क्या होता है, ये तैरते हैं और ये तैरने की इच्छा रखता है। ठीक है, आगे, जिसका निवारण अत्यंत कष्ट से किया जा सके, उसके लिए सही आंसर क्या होगा? तो उसके लिए सही आंसर है दुर्निर्वार, दुर्निर्वार इसका आंसर है। आगे, कान के नीचे लटकता हुआ कोमल भाग के लिए एक शब्द है, तो उसे कहेंगे कर्णपाली। क्या कहेंगे? कर्णपाली कहेंगे उसके लिए। सही आंसर क्या होगा? कर्णपाली। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन। जो पान करने योग्य नहीं है तो उसे कहेंगे अपेय। क्या कहेंगे? अपेय कहते हैं। आगे, बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा, तो उसे हम लोग कहेंगे दुर्भिसंधि, दुर्भिसंधि कहेंगे उसे। बहुत अधिक बोलने वाला वाचाल होगा, कम। ठीक है, आगे, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके, जो भेदा या तोड़ा ना जा सके तो अभेद्य। आगे, जो एक जंगल से दूसरे, सॉरी, जो एक जगह से दूसरी जगह ना ले जाया सके, जा सके, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग कहते हैं स्थावर, उसे स्थावर कहते हैं। जिसका शत्रु जन्मा ना हो तो उसे कहेंगे अजात शत्रु कहेंगे। देख चुके हम लोग क्वेश्चन ये। और जिसे जीता ना जा सके, जो पिछली क्लास हमारी है यानी आगे वाली जो क्लास है उसमें हम लोग देखा है अजात शत्रु, जिसे जीता ना जा सके इसके लिए उपयुक्त शब्द होगा, तो उसका सही आंसर क्या होगा हमारा? अजेय। जिसे जीता ना सके वो अजेय होगा। जिसे पराजित ना किया जा सके उसके लिए शब्द क्या होगा हमारा? उसे अपराजेय।
आगे क्वेश्चन, जिसका शत्रु पैदा, शत्रु है ये पैदा ना हुआ हो, वो क्या इसका सही आंसर क्या? निशत्रु, निशत्रु, ठीक है। अजात शत्रु से आप कंफ्यूज मत होइए, ठीक है, अजात शत्रु से आप कंफ्यूज मत होइएगा। आगे क्वेश्चन नंबर 45, अपना मंतव्य साधने वाले, अपना मंतव्य साधने वाला, इसके लिए सब क्या होगा? स्वार्थी। क्या होगा? उसे स्वार्थी कहेंगे हम लोग। जिसका उदाहरण ना किया गया हो, जिसका उच्चारण, सॉरी, जिसका उच्चारण ना किया गया हो उसे कहेंगे अनुच्चरित कहेंगे, उसको अनुच्चरित कहेंगे। और वाक्यांश के लिए एक शब्द कौन सा युग्म सही है, ठीक है, कौन सा युग्म सही है आपको ये बताना है, इनमें से कौन सा युग्म सही है। जो स्त्री अभिनय करे, अभिनेता अभिनेत्री होता है इसका। जो व्याकरण जानता हो, व्याकरणिक, ये भी गलत है। आंखों से परे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष होगा। और लौट कर आया हुआ प्रत्यागत, ये आपका गलत है, ठीक है, सॉरी प्रत्यागत ये सही है आपका, और ये तीनों आपके गलत हैं। आगे, अप्रणीत शब्द निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? तो सही आंसर क्या होगा हमारा? जिसका विवाह ना हुआ हो, जिसका विवाह ना हुआ हो। 20 का सही आंसर है जिसका विवाह ना हुआ हो। आगे, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए एक शब्द दुर्निर्वार, दुर्निर्वार प्रयुक्त होता है? तो होता है जिसे दूर करना कठिन हो, ठीक है। आगे क्वेश्चन, युद्ध की इच्छा रखने वाला, तो उसे कहते हैं हम लोग युत्सु, युत्सु कहते हैं। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।